हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग विटामिन डी के बारे में समझने का प्रयास करेंगे कि विटामिन डी क्या है और इसकी खोज किस प्रकार हुई, इसके इतिहास को समझेंगे कि इसकी खोज में किन किन लोगों का सहयोग रहा है। इसके साथ ही हम समझेंगे विटामिन डी की गुणधर्म और विशेषताएँ क्या हैं, इसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है तथा विटामिन डी के प्रमुख कार्य देखेंगे। हम ये देखने का प्रयास करेंगे कि विटामिन डी की कमी से कौन-कौन सी बीमारी होती है तथा उसका क्या प्रभाव होता है, इसकी अधिकता का क्या प्रभाव होता है तथा विटामिन डी किन-किन साधनों से, किन-किन स्रोतों से प्राप्त किया जाता है, इसके बारे में समझेंगे। विटामिन डी का हम संग्रह देखेंगे कि संग्रह कहाँ होता है, उसका पाचन और अवशोषण कहाँ होता है। साथ ही हम देखेंगे कि विटामिन डी की प्रतिदिन की रिक्वायरमेंट्स क्या है। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। हम लोगों ने पिछले क्लास में चर्चा किया था कि विटामिन्स दो प्रकार के होते हैं, एक जल में घुलनशील, दूसरा वसा में घुलनशील। जल में घुलनशील विटामिन हमने देखा था कि vitamin A, vitamin B, C और पी है, है ना, जो कि वाटर सॉल्युबल है। अब हम और हमने दूसरा कैटेगरी देखा था कि फैट सॉल्युबल विटामिन यानी कि वसा में घुलनशील विटामिन। तो वसा में घुलनशील विटामिन के बारे में हमने बात करी थी कि विटामिन ए, डी, ई और के आते हैं। हमने विटामिन ए के बारे में पहले क्लास में डिस्कस कर लिया था। अब हम विटामिन डी को समझने का प्रयास करते हैं कि विटामिन डी हमारे लिए क्या-क्या कार्य करता है, ये कहाँ से प्राप्त होता है। सबसे पहले विटामिन डी नाम किसने दिया था, इसकी खोज किस प्रकार से हुई थी। सो हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। विटामिन डी, विटामिन डी एक वसा में घुलनशील विटामिन है, है ना, फैट सॉल्युबल विटामिन है। ये क्या है? फैट सॉल्युबल विटामिन है, है ना। विटामिन डी क्या है? फैट सॉल्युबल विटामिन है, fat soluble, fat soluble vitamin है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसको रासायनिक तौर पर कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कैल्सीफेरॉल। और इसे सनसन विटामिन भी कहते हैं, इसे एंटी रिकेट विटामिन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसे सनसन विटामिन? क्योंकि यह हमें सूर्य के रोशनी द्वारा भी प्राप्त होता है। जब सूर्य की रोशनी किसी भोज्य पदार्थ पर पड़ती है तब भी उसमें विटामिन डी में वो परिवर्तित होता है, और जब हमारे त्वचा पर पड़ती है तो हमारे जो एपिटोज उत्तक है, एपिथे, उसके नीचे जो चर्बी है उसके उस पर वो रिएक्शन करता है, तब वो क्या करता है, तब भी विटामिन डी में कन्वर्ट होता है, है ना। तो इस प्रकार विटामिन डी को सनसन विटामिन भी कहते हैं क्योंकि सूरज की रोशनी के द्वारा ये हमें प्राप्त होता है, हमारे त्वचा पे रिएक्शन करता है, किसी भोज्य पदार्थ पे वो रिएक्ट करता है, तब विटामिन डी की प्राप्ति होती है। किससे? सनशाइन से।
इसको एंटी रिकेट विटामिन भी कहते हैं क्योंकि एक रोग होता है रिकेट, ठीक है। ये बच्चों में, स्पेशली बच्चों में एक रोग, रोग हो जाता है जो कि छः माह से डेढ़ साल तक के बच्चे होते हैं, उनमें स्पेशली एक रोग होता है जिसको एंटी, जिसको रिकेट कहते हैं। तो विटामिन डी का क्या कार्य है? विटामिन डी रिकेट के रोकथाम में मदद करता है। जिस भी चीज़ में एंटी लग जाएगा तो समझ लीजिए वो उसके विरोधी है, है ना। एंटी ड्रग हम चलाते हैं, एंटी ड्रग अभियान चलाते हैं, है ना, नशा मुक्ति अभियान। उसी प्रकार से ये क्या है, एंटी जहाँ भी लग जाएगा वो उसके विरोधी हो जाएगा। तो विटामिन डी का क्या काम करता है, विटामिन डी को एंटी रिकेट विटामिन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Anti ricket vitamin. हम इसे कैल्सीफेरॉल कह रहे हैं, हम इसे कैल्सीफेरॉल कह रहे हैं, हम इसे सनशाइन विटामिन कह रहे हैं, हम इसे एंटी रिकेट विटामिन कहते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। अब हम देखते हैं कि विटामिन डी को सबसे पहले किसने बताया कि विटामिन डी है, तो उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में, नाइनटीन नाइनटीन में मेलबर्न नाम के वैज्ञानिक ने देखा कि कॉड लिवर ऑयल से उन्होंने सूखा रोग के बारे में बताया, यानी कि सूखा रोग को रिकेट भी कहते हैं, ठीक है। सूखा रोग ही क्या है, ये सूखा रोग ही रिकेट है, है ना। तो मेलबर्न ने बताया कि विटामिन ए से, विटामिन ए का अगर हम निकाल दें, ठीक है, कॉड लिवर ऑयल से, मछली का जो तेल होता है उसे निकाल दें तो भी हम सूखा रोग का उपचार कर सकते हैं। किसे कर सकते हैं? तो उन्होंने जो उसमें तत्व पाया उनको, उसको उन्होंने विटामिन डी नाम दिया। क्या नाम दिया? विटामिन डी नाम दिया। इसी प्रकार से 1924 में स्टीनबॉक और हेक्स ने बताया कि भोज पदार्थों पर, किस पर? भोज पदार्थों पर अल्ट्रावायलेट जो किरणें पड़ती हैं, भोज पदार्थों पर अल्ट्रावायलेट किरणें पड़ने से क्या होता है, अल्ट्रावायलेट की जो लाइट पड़ती है तो उसके भोज पदार्थों का जो गुण आ जाता है, विटामिन डी का गुण आ जाता है, है ना। किसने बताया? स्टीनबॉक और हेक्स ने बताया 1924 में। 1924 में बताया कि जब भोज पदार्थों पर अल्ट्रावायलेट की किरणें पड़ती हैं, सूर्य की किरणें पड़ती हैं, हम जानते हैं कि सूर्य की किरणों में अल्ट्रावायलेट रेज पर होता है, तो क्या होता है, वो विटामिन डी में कन्वर्ट हो जाता है, है ना, विटामिन डी में कन्वर्ट हो जाता है। अब हम आगे देखते हैं कि 1922 में क्या हुआ। 1922 में मैकुलम ने विटामिन डी की खोज की और बताया कि वसा में घुलनशील इस विटामिन को उन्होंने नाम भी दिया कि रिकेट प्रतिरोधी तत्व, यानी कि वही एंटी रिकेट, एंटी रिकेट तत्व उन्होंने नाम दिया। किसने नाम दिया? एंटी रिकेट तत्व नाम दिया है मैकुलम ने। मैकुलम ने 1922 में बताया कि vitamin D anti ricket property का विटामिन है, एंटी रिकेट तत्व इसमें पाया जाता है।
ठीक है, अब हम देख, हमने ये देख लिया कि विटामिन डी का क्या रासायनिक नाम क्या है, तो इसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है, है ना। रासायनिक नाम क्या है, कैल्सीफेरॉल है। इसे सनशाइन विटामिन कहते हैं, एंटी रिकेट विटामिन कहते हैं। या मेलबर्न ने बताया था ये रिसर्च करके कि ये सूखा रोग के उपचार में सहायक है। और 1924 में हेकबॉक और हेक्स ने बताया कि अल्ट्रावायलेट की किरणें पड़ने पर विटामिन डी के गुणधर्म आ जाते हैं भोज्य पदार्थों पर, है ना। उसी प्रकार से मैकुलम ने वसा में घुलनशील विटामिन, इसका नाम दिया एंटी रिकेट विटामिन, है ना, एंटी रिकेट विटामिन नाम दिया 1922 में मैकुलम ने। ये तो हमने उसका इतिहास देख लिया और उसके नाम देखे कि विटामिन डी का क्या किन किन नामों से हम जानते हैं। हमने देखा इसको एंटी रिकेट विटामिन कहते हैं, इसको सनसन विटामिन कहते हैं और क्यों कहते हैं ये भी हमने समझने का प्रयास किया। अब देखते हैं कि इसकी प्रॉपर्टी क्या है। तो विटामिन डी जो होता है ना, ये पानी में घुल, ये क्या होता है, विटामिन डी सफ़ेद रंग का तथा वसा में घुलनशील विटामिन है। क्या है ये, इसकी जो रंग होता है ये सफ़ेद रंग का होता है, मतलब रंगहीन होता है। कोई सफ़ेद रंग का तो कोई रंग होता ही नहीं है, तो ये रंगहीन होता है, है ना, यानी कि सफ़ेद होता है। और ये कहाँ घुलनशील है, तो ये वसा में घुलनशील विटामिन है। हम जानते हैं कि वसा में घुलनशील विटामिन और भी है, ए डी ई और क्या आता है ना। वसा में घुलनशील विटामिन क्या है, ए है, विटामिन ए है, डी तो हम पढ़ ही रहे हैं, फिर ई ई है, विटामिन ई है और विटामिन के। ये क्या है, ये वसा में घुलनशील विटामिन है, है ना, वसा में घुलनशील विटामिन है। तो और क्या होता है इसमें, क्या होता है विटामिन, इस विटामिन पे, विटामिन डी पे क्या होता है, उष्णता यानी कि गर्मी का, अम्ल का और क्षार का कोई प्रभाव नहीं होता है, यानी कि यह अम्ल क्षार से नष्ट नहीं होता है, ये गर्मी से अम्ल क्षार से नष्ट नहीं होता है। गर्मी से तो हमें प्राप्त हो रहा है ना, विटामिन डी हमारे शरीर में कन्वर्ट होता है किसे, वो सूरज की गर्मी, अल्ट्रावायलेट किरणें जो पड़ती हैं। और ये क्या है, ये पानी में अघुलनशील, जब जाहिर सी बात है जब ये वसा में घुलनशील है तो क्या होगा, पानी में तो अघुलनशील ही होगा ना। जब ये वसा में घुलनशील है तो पानी में तो अघुलनशील ही होगा, है ना। तो इस प्रकार विटामिन डी की ये प्रॉपर्टी है कि विटामिन डी होता है रंगहीन होता है और ये वसा में घुलनशील है और पानी में अघुलनशील है तथा इस पर गर्मी का, इस पर एसिड का, इसका पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, यह उससे नष्ट नहीं होता है, है ना। जैसे कि जल में घुलनशील विटामिन है वो क्या होता है, जल में घुल जाते हैं तो नष्ट हो जाते हैं और वो उन पे ताप का भी प्रभाव पड़ता है। जो भी जल में घुलनशील विटामिन है, विटामिन बी, सी, पी, ये क्या होता है, इन पर ताप का प्रभाव पड़ता है और उससे वे नष्ट हो जाते हैं। इसलिए कहा जाता है कि जल में घुलनशील विटामिन को कम ताप पर हमें पकाना चाहिए।
ये हमने देख लिया विटामिन डी का प्रॉपर्टी क्या है। अब हम देखते हैं कि विटामिन डी की क्या क्या नाम है, ठीक है ना। हम मनुष्य के जो उपयोग में लाते हैं कि इस पर कौन कौन से दो प्रकार हैं, तो मोस्टली हम दो प्रकार के विटामिन डी का प्रयोग करते हैं। एक को कहते हैं विटामिन डी टू और दूसरा दूसरा है विटामिन डी थ्री। अब देखिए vitamin D two, vitamin D two के बारे में हम विटामिन डी टू क्या है, विटामिन डी टू के बारे में हम देखते हैं कि यह क्या है। विटामिन डी टू यह कि इसको कैल्सीफेरॉल या अर्गोस्टेरॉल या प्रोविटामिन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? विटामिन डी टू कैल्सीफेरॉल। हमने देखा कि विटामिन डी का नाम कैल्सीफेरॉल है, तो विटामिन डी टू को कैल्सीफेरॉल कहते हैं, अर्गोस्टेरॉल कहते हैं और प्रोविटामिन कहते हैं, ठीक है। इसको प्रोविटामिन भी कहते हैं। ये ए डी ई के ये सब क्या है? ये प्रोविटामिन है। यह पेड़ पौधों से, ये पेड़ पौधों से प्राप्त होता है। पेड़ पौधों पौधों पर जब सूर्य की किरणें पड़ती है तो उसमें वो विटामिन डी में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और फुफदी में पाया जाता है, फुफदी में, खमीर में, ठीक है। अल्ट्रावायलेट अल्ट्रावायलेट किरणें पड़ने पर क्या होता है, जो फल वगैरह होते हैं उसमें कैल्सीफेरॉल बनता है। सूर्य सूर्य की किरणों से वो कैल्सीफेरॉल कन्वर्ट हो जाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं vitamin D vitamin D two को क्या कहते हैं, प्रोविटामिन कहते हैं। और ये अर्गेस्ट्रॉल है, अर्गेस्ट्रॉल है ये फफूंदी, खमीर और जब पेड़ पौधों के फल वगैरह पे सूरज की किरणें पड़ती हैं तो वो कोलेस्ट्रॉल में, कैल्सीफेरॉल में चेंज हो जाता है, ठीक है। अब विटामिन डी थ्री क्या है? विटामिन डी थ्री को सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल कहते हैं। क्या कहते हैं? Seven D hydrocholesterol. Vitamin D three क्या है? सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल है। यह प्रोविटामिन, इसको प्रोविटामिन थ्री भी कहते हैं। यह मनुष्य के कोलेस्ट्रॉल से बनता है और त्वचा पर अल्ट्रावायलेट किरणें पड़ने से ये चेंज हो जाता है, ठीक है। और हम देखते हैं कि जो विटामिन डी है, विटामिन डी थ्री है, विटामिन डी टू की अपेक्षा ये अधिक क्रियाशील होता है। क्या होता है? विटामिन डी थ्री है ना, वो विटामिन डी टू की अपेक्षा अधिक क्रियाशील रूप है, यानी कि सक्रिय रूप है। इसका हमें बेनिफिट ज़्यादा मिलता है, ठीक है। इस प्रकार हम देखते हैं कि विटामिन डी टू दो प्रकार के होते हैं, एक विटामिन डी टू और एक विटामिन डी थ्री। और जो है डी थ्री अधिक क्रियाशील है डी टू की अपेक्षा। अब हम देखते हैं विटामिन डी हमारे लिए क्या-क्या कार्य करता है, इसके कार्य क्या हैं, फंक्शन क्या है विटामिन डी के।
विटामिन डी से कैल्शियम तथा फास्फोरस, अब जहाँ विटामिन डी का नाम आएगा वहाँ कैल्शियम फास्फोरस रहेगा ही रहेगा, क्योंकि विटामिन डी को हम कैल्शियम फास्फोरस का अच्छा मित्र भी कह सकते हैं, उनको बेस्ट फ्रेंड भी कह सकते हैं। किसको? विटामिन डी का के दो बेस्ट फ्रेंड हैं, ठीक है। विटामिन डी के दो बेस्ट फ्रेंड हैं, कौन कौन से हैं? कैल्शियम फास्फोरस, ये इसके बेस्ट फ्रेंड हैं, है ना, बेस्ट फ्रेंड है कौन कौन से? तो कैल्शियम और फास्फोरस क्या है? विटामिन टू डी टू के, विटामिन डी के बेस्ट फ्रेंड हैं। क्या है? इसके बेस्ट फ्रेंड हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, क्योंकि इसलिए इसको बेस्ट फ्रेंड कहा जाता है क्योंकि यह उसके बिना कैल्शियम और फास्फोरस के विटामिन डी हमारे लिए कुछ नहीं कार्य कर, कर सकता है, ठीक है। ये कैल्शियम फास्फोरस के अवशोषण में सहायक है और कैल्शियम फास्फोरस विटामिन डी के अवशोषण में सहायक है, ये समझ लीजिए। विटामिन डी कैल्शियम फास्फोरस का छोटी आंत में अवशोषण करता है, है ना। क्या करता है? अभिशोषण को बढ़ाता है और नियंत्रित भी करता है। ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम फास्फोरस शरीर में हो जाएगा तो वो भी नुकसान है। क्या होता है? हड्डियों में वो जमने लगेगा, दांतों को क्षय करने लगेगा। हम आगे देखेंगे कि विटामिन डी की अधिकता से क्या होता है। तो ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, कैल्शियम अवशोषण, कैल्शियम और फास्फोरस का अवशोषण होता है तो परेशानी बढ़ने लगती है। तो विटामिन डी क्या करता है? नियंत्रण करता है। कैल्शियम फास्फोरस के अभिशोषण को क्या करता है? नियंत्रण करता है। कौन? Vitamin D. Vitamin D calcium तथा फास्फोरस को छोटी आंत में अवशोषण को बढ़ाता भी है और कम होने पर बढ़ाता भी है और ज़्यादा होने पर क्या करता है? नियंत्रण भी करता है, है ना। विटामिन डी की अनुपस्थिति में कैल्शियम और फास्फोरस मल द्वारा निष्कासित होता है। तो हमने कहा ना कि विटामिन डी के क्या है, विटामिन डी और कैल्शियम फास्फोरस आपस में बेस्ट फ्रेंड है। अगर एक की भी कमी होगी तो दूसरा काम नहीं कर पाएगा। तो अगर विटामिन डी शरीर में नहीं है, विटामिन डी शरीर में नहीं है तो क्या होगा, कैल्शियम फास्फोरस का अवशोषण नहीं हो पाएगा और मल द्वारा वो वेस्ट हो जाएंगे, निष्कासित हो जाएंगे, हमारे शरीर में यूटिलाइज उनका नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि विटामिन डी क्या कर रहा है, कैल्शियम फास्फोरस के अवशोषण को बढ़ा रहा है, है ना, बढ़ाता भी है और नियंत्रित भी करता है, नियंत्रित भी करता है, साथ साथ कैल्शियम अवशोषण को बढ़ाता भी है। कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण को विटामिन डी क्या करता है, बढ़ाता भी है और नियंत्रित भी करता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि क्या विटामिन डी का दूसरा कार्य क्या है, रक्त में विटामिन डी कैल्शियम तथा फास्फोरस की मात्रा को नियमित करने का भी कार्य करता है। रक्त में, हमारे रक्त में भी कैल्शियम और फास्फोरस होता है तो वहाँ भी नियंत्रित करता है। नियंत्रित नहीं रहने से रक्त में कैल्शियम जम जाएगा और ब्लॉकेज होने लगेगा, है ना। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं विटामिन डी के दो मोस्ट इंपॉर्टेंट काम क्या है। अभी यहाँ पे हमने देखा कि कैल्शियम फास्फोरस का अवशोषण को बढ़ाता भी है और नियंत्रित भी करता है और रक्त में उसकी मात्रा को नियमित भी करता है, मतलब नियमित फ्लो होता रहे।
है ना। उसके बाद हम देखते हैं ये क्या करता है, विटामिन डी का थर्ड काम क्या है, प्रोटीन का सृजन करता है। कहाँ करता है प्रोटीन का सृजन? तो हमारी आंत में, अंतड़ियों में क्या करता है, अंतड़ियों के म्यूकस में प्रोटीन का क्या कर रहा है, सृजन कर रहा है, है ना। अंतड़ियों के म्यूकस में प्रोटीन का सृजन करता है, ठीक है। और अस्थि के निर्माण में, अस्थियाँ क्या होती है, हड्डियों में कैल्शियम होता है, कैल्शियम फास्फोरस होता है, हड्डियों में, अस्थियों में क्या होता है, कैल्शियम और फास्फोरस होता है। तो विटामिन डी की उपस्थिति में ही हड्डियाँ मजबूत होती हैं। अगर कैल्शियम फास्फोरस नहीं होगा तो हड्डियाँ कमज़ोर होंगी, लचीली होंगी और टूट जाएंगी, ठीक है। उसके बाद विटामिन डी का क्या क्या रहा है, विटामिन डी सामान्य वृद्धि और वृद्धि के लिए भी, हमारे मानसिक विकास के लिए भी अति आवश्यक है विटामिन डी, है ना। तो मानसिक विकास में सहायक है। और क्या कर रहा है, विटामिन डी दांतों को स्वस्थ रखता है तथा उसके लिए दांतों में जो दांत हमारे किससे बनते हो, कैल्शियम फास्फोरस से बनते हैं। मसूड़े दांत कैल्शियम फास्फोरस के बिना वो क्या होते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, मसूड़े फूल जाते हैं। तो विटामिन डी दांतों के वृद्धि विकास के लिए अनिवार्य है। इसके बिना हमारे मसूड़े फूल जाएंगे, उसमें रक्त आ जाएगा, दांत, दांत, दांतों का क्षय होने लगेगा, क्योंकि कैल्शियम फास्फोरस से ही बनता है। हम जानते हैं कि हमारे दांत, हमारे हड्डियाँ, इन सब में कैल्शियम फास्फोरस भरपूर मात्रा में होता है। अगर नहीं रहे तो हड्डियाँ दर्द हो, हड्डियों में दर्द होगा, हड्डियों का विकास नहीं होगा, दांतों का विकास नहीं होगा। इस प्रकार दांतों के स्वास्थ्य के लिए भी विटामिन डी अति आवश्यक है। और क्या करता है, सिट्रिक एसिड के चयापचय में विटामिन डी क्या करता है, सहयोग प्रदान करता है। सिट्रिक एसिड के चयापचय में विटामिन डी क्या कर रहा है, सहयोग प्रदान कर रहा है। तो इस प्रकार हमने विटामिन डी के कार्य देखा कि विटामिन डी हमारे लिए कैल्शियम फास्फोरस, फास्फोरस का अवशोषण कर रहा है और विटामिन डी का, विटामिन डी और कैल्शियम और फास्फोरस आपस में क्या है, मित्र हैं, एक, एक दूसरे के बिना कि उनका काम नहीं चलता है। अब देखते हैं कि विटामिन डी के कमी का क्या प्रभाव पड़ता है। विटामिन डी के कमी से सबसे जो मोस्ट बार बार नाम आता है वो क्या है, वो सूखा रोग का काम आ-, होता है, जिसको कि रिकेट कहते हैं, सूखा रोग। विटामिन डी की कमी से क्या होता है, सूखा रोग होता है। ये स्पेशली बच्चों में होता है जो कि छः महीने से अठारह माह यानी कि डेढ़ साल तक के बच में बच्चे होते हैं। और वो उसमें बच्चों में क्या हो जाता है, तीनों की जब कमी होती होती है, विटामिन डी की, कैल्शियम की और फास्फोरस की कमी होती है, तो क्या हो जाता है, सूखा रोग हो जाता है, रिकेट हो जाता है, है ना। और सूखा रोग में क्या होता है कि सूखा ये रोग में काफ़ी इंपॉर्टेंट, कई बार अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है कि बो लेग कौन सी बीमारी में होता है, तो बो लेग रिकेट्स में होता है। यानी बो लेग में क्या होता है, हड्डियों, पाँव की जो हड्डियाँ होती हैं वो मुड़ जाती हैं, एक तरह से पतली होके मुड़ जाती हैं, उसको बो लेग कहते हैं। ये सूखा रोग का मोस्ट इम्पोर्टेंट लक्षण है। फिर क्या होता है, बच्चों का जो सॉफ्ट स्किल होता है, जो तालु भाग होता है, वो सिर के मध्य में जो छोटे बच्चे होते हैं, जो तालु भाग होता है वो दबता है, तो वो क्या होता है, काफ़ी नरम हो जाता है। सिर के मध्य भाग जिसको तालु भाग भी कहते हैं, वो सॉफ्ट एंड स्किल हो जाता है, मतलब मुलायम हो जाता है, ठीक है।
बच्चे बेचैनी महसूस करते हैं, चिड़चिड़ापन महसूस करते हैं और रक्त के सीरम में क्या क्या हो जाता है, फास्फेट की मात्रा बढ़ जाती है। किसमें? सूखा रोग में। फास्फोरस कम हो जाता है, जोड़ों में सूजन हो जाता है, पेट फूलने लगता है जिसको कि, और पेट फूल जाता है जिसको कि पिजन चेस्ट कहते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है पिजन चेस्ट। कई बार पिजन चेस्ट किस बीमारी में होता है, पिजन चेस्ट किस विटामिन की कमी से होता है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दो चीज़ तो हम बिल्कुल रिकेट्स में याद कर लेंगे, बो, ब्लो, बो लेग क्या है, पिजन चेस्ट क्या होता है, है ना। तो इस इस प्रकार के ये लक्षण है किसके, रिकेट्स के, जिसको कि हिंदी में सूखा रोग भी कहते हैं। और रिकेट पिजन चेस्ट में क्या होता है, जो पसलियाँ होती हैं, जो चेस्ट में जो हड्डियाँ होती हैं पतली पतली, उसको पसलियाँ कहते हैं। पसलियाँ जो होते हैं वो उनका वृद्धि विकास रुक जाता है, है ना। और ऐसा लगता है कि बच्चे के छाती में सिर्फ पसलियाँ ही पसलियाँ नज़र आ रही हैं, तो इसी को क्या कहते हैं, पिजन चेस्ट कहते हैं। बो लेग कहते हैं जब कि जो हमारा जो घुटने से लेकर नीचे का जो पा, पार्ट होता है वो मुड़ जाता है और बिल्कुल पतला हो जाता है। तो इसके ये लक्षण है कि ये क्या हो जाता है कि पाँव का मुड़ जाना है, बो लेग हो जाता है, पिजन चेस्ट हो जाता है, सॉफ्टन स्किन हो जाती है, बच्चा बेचैनी चिड़चिड़ापन महसूस करने लगता है, है ना, जोड़ों में सूजन आ जाता है। तो ये किसके लक्षण है, ये रिकेट्स में ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। रिकेट किसकी कमी से होता है, तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है और उसके साथ साथ कैल्शियम और फास्फोरस की कमी भी होती है, है ना। ठीक है, अब हमने देखा रिकेट, अब हम आगे देखते हैं टिटैनी क्या होता है। देखिए सूखा रोग का दूसरा जो सूखा रोग की कमी, विटामिन डी की कमी से दूसरा जो बीमारी है वो सूखा रोग है। अगर सूखा रोग का टिटैनी की, सूखा रोग का अगर हम समय पर उपचार नहीं करते हैं तो टिटैनी नामक रोग हो जाती है। क्या हो जाता है, टिटैनी हो जाता है। अगर सूखा रोग का हम समय पे, सूखा रोग का समय पे उपचार नहीं करते हैं तो टिटैनी हो जाता है। टिटैनी में क्या करते होता है, तो जितने भी जॉइंट्स होते हैं, जॉइंट्स में दर्द होता है, ऐंठन होती है और कभी-कभी बेहोशी की स्थिति भी आ जाती है। तो क्या इसे क्यों होता है, क्योंकि कैल्शियम और फास्फोरस का चयापचय नहीं हो पाता है विटामिन डी की कमी से। विटामिन डी की कमी होगी तो कैल्शियम फास्फोरस का चयापचय नहीं होगा, अब्जॉर्ब नहीं होगा, हमारे लिए वो यूटिलाइज नहीं होगा, जिससे क्या होगा कि हम सूखा रोग हो जाता है और थायराइड ग्रंथि में भी गड़बड़ी हो जाती है। थायराइड ग्रंथि में गड़बड़ी होने से, पैराथायराइड ग्रंथि में गड़बड़ी होने से क्या हो जाता है, टिटैनी हो जाता है। तो हम देखते हैं कि विटामिन डी की कमी से और कैल्शियम फास्फोरस की कमी से होता है। जहाँ भी विटामिन डी की कमी होगी वहाँ कैल्शियम फास्फोरस की भी कमी होगी, कैल्शियम फास्फोरस की कमी होगी तो विटामिन डी की कमी होगी। तो ये दोनों एक सब ना एक दूसरे के पूरक हैं, इनका काम एक दूसरे के बिना नहीं चलता है। इसलिए मैं बार बार कह रही हूँ कि इनको बेस्ट फ्रेंड कहते हैं। विटामिन डी के कौन दो फ्रेंड, दो बेस्ट फ्रेंड है, कैल्शियम और फास्फोरस।
उसके बाद क्या होता है, ऑस्टोमलेशिया की हम बात कर लेते हैं। ऑस्टोमलेशिया क्या है, देखिए रिकेट तो हमने देखा कि बच्चों में होता है, ठीक है, इसको बाल रिकेट भी कहते हैं, रिकेट होता है बच्चों में। और ऑस्टोमलेशिया कहाँ किस में होता है, तो ऑस्टोमलेशिया होता है किशोरों में होता है और वयस्क में जो एडल्ट लोग होते हैं उनमें क्या हो जाता है, ऑस्टोमलेशिया हो जाता है। कौन सी रोग होती है विटामिन डी की कमी से? Osteomalacia. Vitamin D competitive exam से काफ़ी इंपॉर्टेंट विटामिन है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो विटामिन डी की कमी से बड़ों में क्या होता है, वयस्कों में ऑस्टोमलेशिया की डिजीज़ हो जाती है। क्या हो रहा है, ऑस्टोमलेशिया हो रहा है। और क्या हो, इससे क्या होता है, शरीर की जो अस्थियों की बनावट होती है ना, वो बनावट की प्रक्रिया रुक जाती है, शरीर की अस्थियाँ विकृत हो जाती हैं। स्पेशली जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है और जो मदर लैक्टेट मदर होती हैं, यानी कि धात्री माता होती है, दूध पिलाने वाली माता होती है, और गर्भावस्था में क्या होता है, अधिकतर कमी देखी जाती है, है ना, कैल्शियम फास्फोरस की और विटामिन डी की कमी अधिकतर देखी जाती है। इस अवस्था में क्या होता है, व्यक्ति का वजन अधिक होने से कई अस्थियाँ क्या होती हैं कि अनुचित विकास होता है, मुड़ जाती हैं और उनमें क्या होता है, सूजन भी हो जाता है, चलने फिरने में कठिनाई महसूस हो जाती है। और जब ज़्यादा वजन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, हड्डियों पर भार पड़ेगा और वो टूट जाती हैं। तो विटामिन डी की कमी से क्या हो जाता है, वयस्कों में क्या हो रहा है, ऑस्टोमलेशिया हो जाता है, है ना। अब हम देखेंगे कि वृद्धों में विटामिन डी की कमी से क्या हो रहा है। तो वृद्धों में विटामिन डी की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। क्या होता है, वृद्धों में विटामिन डी की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है ना। ऑस्टियोपोरोसिस वृद्धावस्था में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी के कारण होता है। इसमें क्या होता है, हड्डियाँ जो हड्डियों में छेद हो जाती हैं और एक तरह से हड्डियों के जॉइंट पे क्या होता है ना, हड्डियाँ हड्डियाँ क्या होती हैं ऐसे, मतलब ऐसे इस तरह के आकार की हड्डियाँ होती हैं ऐसे, तो उसमें क्या होता है ना, ये जो ऊपर का जो लेयर होता है वो फूल जाता है मोती के समान, और दूसरी हड्डी जो उसमें अटैच होती है, यहीं से तो अटैच होती है, तो क्या होता है अटैच नहीं हो पाती है और हड्डियाँ में, हड्डियों में छेद हो जाता है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है। तो ये मुख्य क्या होता है, किसमें होता है, वे वृद्धों में होता है। और इसके, इसका ऑस्टियोपोरोसिस का मुख्य कारण आहार में विटामिन की कमी होती है, कैल्शियम की कमी होती है, फास्फोरस की कमी होती है, इसके वजह से ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। तो हमने देखा कि विटामिन डी की कमी से मुख्य तीन बीमारियां हो रही हैं। बच्चों में रिकेट्स हो रहा है और वयस्कों में, एडल्ट में क्या हो रहा है, ऑस्टियोमलेशिया हो रहा है, और वृद्धों में ऑस्टियोपोरोसिस हो रहा है, है ना। उसके बाद हम देखते हैं कि विटामिन डी की अधिकता से क्या होती है। विटामिन डी की अधिकता से पैराथायराइड हार्मोन में ना अधिक वो वृद्धि हो जाती है, अधिक कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा बढ़ जाती है। कहाँ बढ़ जाती है विटामिन डी की अधिकता से? पैराथायराइड जो हार्मोन होता है उसके रक्त में कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा बढ़ जाती है, ठीक है। और क्या होता है अधिकता होने से हमारे शरीर में बहुत जगह पर, जैसे कि हृदय में, गुर्दे में, फेफड़े में, क्या होता है, रक्त वाहिनियों में कैल्शियम और फास्फोरस का जमाव होने लगता है। जमाव हो जाएगा तो क्या होगा, हृदय में जमा हो जाएगा तो हार्ट डिजीज हो जाएगा, हार्ट हार्ट फेलियर हो जाएगा। इस तरह से तो हमारे लिए विटामिन डी का ज़्यादा होना भी नुकसानदायक है, क्योंकि इस कैल्शियम फास्फोरस बढ़ने से हमारी रक्त धमनियों पर दबाव पड़ता है, हृदय में दबाव पड़ता है, गुर्दे का अपने प्रॉपर ढंग से काम नहीं करते हैं और हमारे हार्ट फेलियर की डिजीज़ की संभावना होती है। विटामिन डी अब हम देखते हैं कि कहाँ से प्राप्त किया जाता है। विटामिन डी सबसे ज़्यादा प्राप्ति होती है ये कॉड लीवर तेल और यकृत के तेल में, है ना। कॉड एक प्रकार का मछली होती है, कॉड मछली, तो उसके जो तेल होता है उसमें विटामिन डी की प्राप्ति सबसे ज़्यादा होती है। फिर क्या है, एक यहाँ पे साड़ी लिखा है, वो है सेल है, सेलफिश, सेलफिश है, है ना। सेल जो, इसको काट दीजिए, सेल मैन यहाँ पे लिखा हुआ है, एक्चुअली सेलफिश है ना, सेलफिश है, इसको हम काट देते हैं। ये क्या है, सेलफिश है। सेलफिश मछलियाँ और हैविंग जो मछलियाँ होती हैं उसमें क्या होता है, विटामिन डी की भरपूर मात्रा होती है। संपूर्ण अंडा में होती है, अंडे की जर्दी में, मक्खन में, ताज़ा दूध में विटामिन डी की प्राप्ति भरपूर मात्रा में होती है, है ना। इसको आप साड़ी को ये सही कर लीजिएगा, ये सेल्फिश है, ठीक है। यह क्या है, सेल्फिश है। तो ये हम देखते हैं कि विटामिन डी की प्राप्ति क्या हो रही है, यकृत में हो रही है, कॉड लीवर में हो रही है, हैविंग मछलियाँ में हो रही है, सेल्फ मछलियाँ में हो रही है, सेल्फिश में हो रही है, संपूर्ण अंडा में हो रही है, अंडे की जर्दी में हो रही है ना, मक्खन, घी, ताज़ा दूध, ये सब क्या है, विटामिन डी प्राप्ति के साधन है, ये भोज साधन है। इसके अलावा सूर्य की किरणों से तो मिलता ही मिलता है, ठीक है। अब हम देखते हैं विटामिन डी का संग्रह कहाँ हो रहा है। तो विटामिन डी का जो संग्रह है, विटामिन डी का संग्रह कहाँ हो रहा है, तो हमारे विटामिन डी का संग्रह का मुख्य जगह है त्वचा का जो एपिडोज ऊतक होता है उसमें होता है, और यकृत में होता है, और कुछ मात्रा में पील्हा में होता है। हमारे जो स्किन होती है वहाँ पे एपिडोज ऊतक होता है, होता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, चर्बीदार ऊतक होता है, जिसमें कि उस पर सूर्य की किरणें पड़ने से क्या होता है, विटामिन डी का संश्लेषण होता है, और संश्लेषण होता है, बनता भी और संग्रह भी होता है। तो विटामिन डी का संग्रह कहाँ होता है, यकृत में होता है, एपिडोज ऊतक में होता है और पील्हा में होता है, ठीक है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं विटामिन डी का संग्रह इन स्थानों पर होता है। अब हम देख लेते हैं विटामिन डी की दैनिक आवश्यकता क्या है। विटामिन डी की दैनिक आवश्यकता जो छोटे बच्चे होते हैं, एक से पाँच साल के बच्चे, उसमें 400 इंटरनेशनल यूनिट विटामिन डी की आवश्यकता होती है। और जब हम बात कर लेते हैं एक से अठारह, छः से अठारह वर्ष के किशोर की, यानी कि बच्चे, बालक बालिकाओं की, लड़के लड़कियों को, तो उनको 200 आईयू इंटरनेशनल यूनिट की आवश्यकता होती है। जो वयस्क होते हैं, वयस्क यहाँ पे लिखा हुआ है, जो वयस्क यानी कि एडल्ट स्त्री पुरुष होते हैं, उसमें उनमें भी 200 इंटरनेशनल यूनिट की आवश्यकता होती है। लेकिन गर्भवती माता और जो जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है और लैक्टेट वुमेन होती है, यानी कि धात्री माता, दूध पिलाने वाली माँ, उनको 400 से उनकी आवश्यकता डबल हो जाती है, है ना, एडल्ट से और डबल हो जाती है। तो 400 यानी कि 400 कैलो चार सौ इंटरनेशनल यूनिट की आवश्यकता छोटे बच्चों की भी होती है जो कि पाँच साल के होते हैं, और जो गर्भवती माता होती है, जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है, और जो लैक्टेट वुमेन होती है, जो दूध पिलाने वाले माता होती है, उनको भी आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार हमने देखा कि विटामिन डी का इतिहास देखा है ना, देखा कि कहाँ किसकी किसने उन किन किन लोगों ने इनको खोजने में मदद करी है। तो इसके हमने गुण धर्म देख, विशेषताएं देखी, इसके कार्य देखा, क्या क्या कार्य करता है, कमी अधिकता का प्रभाव देखा, प्राप्ति के साधन देखा और संग्रह, अवशोषण और प्रतिदिन की आवश्यकता के बारे में हमने जाना और समझा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।